Hello everyone, welcome back to agriculture political. बहुत बहुत स्वागत है आपका। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की ओर। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं C U E T P G twenty twenty four M S C agriculture का एग्ज़ाम जिन जिन स्टूडेंट्स ने दिया है उनका रिज़ल्ट कब आ सकता है। इस बार जिस तरह का रवैया एन टी ए का रहा है उस हिसाब से एन टी ए ने जो भी डेट्स दी थी, जो भी डेट्स रिलीज़ की थी, हर चीज़ टाइम पर ही हुई है। पिछली बार की अगर हम बात करें तो चीज़ें थोड़ी सी लेट हुई थी, लेकिन इस बार सारी चीज़ें टाइम पर हुई हैं। तो C U E T P G का एग्ज़ाम जिन जिन स्टूडेंट्स ने दिया है और वो एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपका जो सी यू ई टी के एग्ज़ाम्स चल रहे थे वो 29 मार्च को सारे एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए हैं। सी यू ई टी के माध्यम से जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं सबके लिए एग्ज़ाम कराया जाता है, जिसमें डिफरेंट तरह के कोर्सेज होते हैं। उसमें से एक है एम एस सी agriculture, और एम एस सी agriculture की जो आंसर की रिलीज़ डेट दी थी एन टी ए ने, वो उसने कहा था कि 29 को एग्ज़ाम ख़त्म होंगे और आपका जो फर्स्ट वीक है, स्पेसिफिकली 2 से 4 के बीच एन टी ए ने बोला था कि 2 से 4 के बीच जो रिज़ल्ट है उसकी आंसर की, रिज़ल्ट नहीं, आंसर की आपकी रिलीज़ कर दी जाएगी एन टी ए के द्वारा। आंसर की रिलीज़ करने के बाद जिन जिन स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम है क्वेश्चन से, वो अपने क्वेश्चंस पहले मैच करेंगे कि आ, उन्हें लगता है अगर ये आंसर गलत दिया हुआ है और वो अपना आंसर चेंज करवाना चाहते हैं तो उसको वो चैलेंज कर सकते हैं। उसके लिए उन्हें कुछ आ, दिनों का समय मिलेगा, तो 2-3 दिन मान लीजिए, तो उस उसको चैलेंज करने के बाद फिर एक जो है रिज़ल्ट आता है। तो सबसे पहले आपकी आंसर की आएगी जो फर्स्ट वीक में आएगी, 2 से 4 के बीच बोला है तो फर्स्ट वीक मान के चलिए कि फर्स्ट वीक में आपकी आंसर की आ जाएगी, 29 को आपके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद जिन स्टूडेंट्स को आंसर की से कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी आंसर से प्रॉब्लम है, तो वो आंसर की को चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज करने के पश्चात जो आंसर सही होंगे उन्हें एक्सेप्ट कर लिया जाएगा एन टी ए के द्वारा, और जिन आंसर्स में कोई प्रॉब्लम होगी उन्हें कैंसिल कर दिया जाएगा, और जो आंसर गलत तरीके से चैलेंज किए गए हैं या फिर जो सही हैं उन आंसर्स को रखा जाएगा। उसके बाद कुछ एक दो दिन के गैप के बाद आपका रिज़ल्ट निकाल दिया जाएगा। तो जो उम्मीद की जा रही है वो ये है कि थर्ड वीक तक आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। एन टी ए ने जो डेट दी है वो सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल दी है, लेकिन थोड़ा बहुत लेट हो सकता है। चांसेस रहते हैं कि कई बार चीज़ें थोड़ा सा टाइम पे नहीं हो पाती हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट्स चैलेंज करते हैं, कई बार बहुत क्वेश्चंस गलत होते हैं तो उसके रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाती है कि एक दो दिन और मिल जाता है स्टूडेंट को चैलेंज करने के लिए। तो आपका जो फर्स्ट वीक में आपकी आंसर की आएगी, सेकंड वीक में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। सेकंड वीक नहीं तो थर्ड वीक के जो बिगनिंग होगी उसमें आपको आपका रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा।
आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है वीडियो से रिगार्डिंग, CUET PG से रिगार्डिंग, जो 2024 का एग्ज़ाम हुआ है Msc agriculture का, किस तरीके से कट ऑफ रहेगा, बहुत सारे कट ऑफ वीडियो अभी पड़े हुए हैं चैनल पर, बहुत सारे कट ऑफ वीडियो अभी आने वाले हैं जिसमें हम प्रॉपर डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ और स्टूडेंट्स का जो एग्ज़ाम गया है किस बेसिस पे उनके मार्क्स बन रहे हैं और पिछले ईयर में किनका, अ, सिलेक्शन हुआ है, उसके बेसिस पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। So thank you very much for watching this video.